तो चलिए फिर पेलता हूं अपना ग्यान जी क्या ले सबके आई होप सब बढ़ी होगे तर भाई साब बड़ा सुनना पड़ता है यार बड़ी इंसर्ट होती है जॉब पे डेली वही कलेस रह गया है कभी-कभी ऐसा लगता है कि यार छोड़ते हैं किसी और कंपणी में दे आपकी ग्रोध नहीं हो सकती किसी कंपणी में आपको हायर नहीं किया जा सकता तो इसलिए ठीक हैं तो आज की इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको जैपनीज कंपणी में काम करना है तो आपको उसके पहले से तैयारी क्या कर लेनी चाहिए ताकि आपकी मेर जैसे इंसर्ट ना हो और मेरी किया इंसर्ट होती है वह भी बताऊंगा मेरी कंपणी क्या काम करती है कैसी कंपणी है और मेरा कंपणी में क्या कंट्रिब्यूशन रहता है मैं क्या काम करता हूं सारी डिटेल में आज बात करेंगे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं या फिर घर में यूज करते हैं कि यह बेड़ चेर के अलावा छोड़ के ड्रॉर या फिर अल्मिरा टाइप के जो भी होते हैं तो ऐसे प्रोड़क्ट बनाते हैं मेरी कंपनी के बिजनेस अभी बीटू लेवल का है तो यह डीटू में करना चाहते हैं अब जिनको बीटू औ जो कि आप किसी को अपने डीलर पनाते हैं या फिर कहीं किसी शॉप में सेल करते हैं अपना प्रोड़क्ट फिर वो कश्मर के पास जाता है जो आपको सुबह 9-6 में तक करते ना उससे चलती है हमारी लाइव अपने रोजी रोटी और जब आप 6-9 या 10 उसके बात जो करते हमारे ड्रीम हमारे एम और उसनों वही पेलता है जिसको ग्यान होता है समझा इसको इग्नौर करो वीडियो देखो तो मेरी कंपनी में और आते हैं जैसे कि यहां पर जपान में एक बहुत फेमस फरनीचर से रिलेटेड़ कंपनी है टोक्यों इंटीरियर वहां से ज्यादा और आता है वह डायरेक्ट अपने कस्टमर को सेल करते हैं तो जब उनको और आता है तो मेरी कंपनी को और देते हैं तो हम लोग प्रोड़क्ट को यहां पर डिजाइन होता है और फिर उसको मैनिफेक्टर करते हैं तो फिर वह जाता है तो अब मेरी कंपनी चाहती है कि हम द को कि यह खुद की अपनी वेब साइट करके और है और साथ में जो पिंआग कर नहीं करेंगे कि मैं इनकी वेब साइट करनी है मुझे किसी से तो आप यह और होता है कि मैं अभी जैसे इनकी राकोतेम का जो है ना तो जैसे शॉप ओपन किया है अभी इनकी मैंने जब आनलाइन आप उसको पर्चेस करने जाते तो उसमें सारी डिटेल्स हो गहरा होती है एक तरह से एडिया लगाया था कि ऐसे ही मतलब की कमर्शियल वेपसाइट हो गहरा बनानी है तो ऐसे समान हो गहरा है इनका प्रोड़क्त जो हो सेल करना है तो मैंने थोड़ी बहुत पहले ग्रेजियोशन में सीखा हुआ था तो थोड़ी सी मैंने और प्रेक्टिस कर लिया है तो वह सा मतलब काफी ज्यादा एजड़ है काम हो गहरा के एक्स्पीरियंस है साइड इस चीज का तो उसको हैर किया था तो उसको भाई एक बंदे की हेल्प की चरूरत थी तो तभी इन्होंने मुझे मुझे इंटर्व्यू में बताया नहीं था कि तेरी हेल्प करने के लिए कोई है कि तुझे खूझे करना जो करना मैंने का ठीक है कर लेंगे यह थाट कोई बताने वाला नहीं तो अपने आप जैसे के होगा मेरे साम करता है तो यहां का Southwest मेरे साइज की नुखिसी स्ञाटाफ यहां से एक महीन हो गया ठोड़ा बहुत दौणे लगा करने लगा काम तो फिर थोड़ थोड़ा काम होने लगा तो इसटार्टिंग में लग रहा था कि चलो इस्टार्टिंग आते ही आते कोई दिक्कत नहीं धीरे-धीर हो जागा पट एक महीना हो गया एक महीने सो वही कलेश चल रहा है रोज-रोज तो उसका एक्सपरिमेंट करने की कोसिस करता हुं कि अच्छा से अच्छा करता हूं तो ऐसे कर दें तो जैसे कि आप पुरा जैपनीज में होता लगता है है वह सलब भी से कोरें कि जल्दी-जल्दी काम कर तो वह मैं एक्सपरीमेंट किसा तो जब जुड़ा नहीं तो घुस्सा जाता गुल डूसरी फोटो से वहां पर टेक्स डॉसने बोला कि यहां पे सारे उलतर उधिक लेट कर तो आप वह र्दे आलाग तो और फिर वहां पर याइख सारा इह कर दिया नहीं कर दिया कुंशरी पीशरण पूसरी फोटो से यह नहीं काँ दागा और अचरा होग्या तो एक मेरा ना ओफिस स्टाप में ओफिस इंचार्ज यह वो तो उसने फिर मुझे एक दिन मुझे से पूछा कि क्या प्राब्लम कहा प्राब्लम माती तो मैंने बताया कि यह पूसाखा का है इसलिए इसको इसकी लेंगिज साह समझ नहीं आती तो जहां पर नहीं समझ आता तो मुझे बता दिया कर तो एक-दो महीने से ऐसे चड़ाया बो मैंने फिर जब यह था कि यह था कि यार काम थोड़ा लेट होता तो यह कहते था कि जल्दी कर लिए तो इंगलिस में यह था कि अब जैसे जैपनीज में करता है यह फटा-पट कर लेता है बटी यह पूरा इस पड़ता है और मैं हूँ तो साटकट से कर देता हूँ फटा-फट तो अमने जैसे इसकी लेंगविज से समझ नहीं आती तो में काम करता रहता हूं तो थोड़े एकस्पेरिमेंट करके देखता रहता हूं कि यह ऐसे होगा तो उसी लगता है कि मैं इसे और कुछ बोल हाला कि जो मेरा मेन बॉस है वो मुझे कुछ नहीं बोलता वह सुबह से वह मेरा साथ काम करता हूं तो जब आके देखता है ना तो उसे वह काम बड़ा पसंद आता पर वह जब ऐसा होता है करते काम अपने के साथ में काम करते थोड़ा सा अच्छा होता है जो कर आपके पास भॉम करते हैं जो और नहीं थाल और होता तो उसमें और लेंगुज समझ में नहीं आते हैं हाला कि मुझे यार इतनी लेंगोज आती है कि मैं बाहर अच्छे से बोल लेता हूं सब कुछ करें तो बट जो होता है ना कि बॉस का खौप होता ही होता है और यहां पर काम करने में सच प्रेंगोज के बहुत बड़ा बैरि फिर जब हमें क्या प्रॉब्लम आ रही काम करने में जब एक्स्प्रेशन नहीं कर पाते ना तो वह प्रॉब्लम और बड़ी बन जाती है क्योंकि मुझे उतनी लेंग्वेस तो आती है कि जितने में काम चल जाए बस उसका थोड़ा सा उसाखा वाली टॉन है इसलिए समझ नहीं करने देता है और जब एक्सपेरिमेंटर नहीं करें तो कोई अच्छी चीज कैसे बनेगी तो उसने भी बोला कि सही बोल रहा है बट अब क्या करें वह जैसे बोल रहा है वह ऐसे काम करने के कोशिस कर तो ज्यादा ठीक रहेगा लेकिन यह ट्रेनिंग सिर्फ यार न तो यार ऐसा है कि अगर जापान में जॉब करना है न भाई तो पहले लेंग्वेज आप सीख लो और किस फील्ड में आपको काम करना है उस फील्ड को आप मजबूत कर लो और अगर कोशिस करो कि उसको जैपनीज में करना धीरे-धीरे स्टार्ट कर दो तो ज्यादा अच् कि यार प्रॉब्लम कभी जिन्दकी की काम नहीं होती लेकिन जॉब से जो रिलेटेड होती जितने एक्स्पीरियंस अच्छा होता है उतने अच्छा से काम कर पाते हैं इसलिए कंपनी में जाने से पहले आप थोड़ी से प्रेक्टिस कर लोगी तो ज्यादा अच्छा होग जापान से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है कुछ चना आप उच्छा से अच्छा कंटेंट आपके लिए लेके आऊ जापान से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपके लिए अच्छी से अच्छी लेके आऊ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो ठीक है मिलते किसी और वीडियो तब तक लिए बाइबाइब सायानारा टेक क्यार जाए हिन